भारत की मनुवादी मीडिया अपनी निष्ठा की हदें पार कर रहा है। सोचिए, अब टेलीविज़न चैनल में भारत के नागरिकों की खबर नहीं है, बेरोजगारी की खबर नहीं है, मजदूर किसान की खबर नहीं है, टीवी में सिर्फ और सिर्फ सरकार की खबर है। सरकार को जिताने की कोशिश है। और सोचिए, लगातार रोज हर चैनल इस देश के नागरिकों के दिमाग में ओपिनियन पोल ठूंस रहा है। वो कह रहा है कि कौन सी पार्टी जीत रही है और कौन सी पार्टी हार रही है। इसका मतलब है कि इस देश की जो मनुवादी मीडिया है उसने सत्ता के सामने सरेंडर कर दिया है और वो जो आपको दिखा रहा है दिन रात, वो दरअसल सबसे बड़ा झूठ और अफवाह है। और वो आपको कह रहा है कि जो हम दिखा रहे हैं उसको आप मान लीजिए। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. सोचिए, इस देश का टीवी अखबार रोज आपको ओपिनियन पोल दिखाता है कि कौन सी पार्टी जीत रही है, कौन सी पार्टी हार रही है। सोचिए, सारे टीवी अखबार के ओपिनियन पोल जो हैं वो बीजेपी और आरएसएस को जीतती हुई दिखा रही है। इसकी वजह यह है कि इस देश का टीवी अखबार में न तो दलित है, न पिछड़ा है, न आदिवासी है, न किसान है। और आपको मेंटली तैयार किया जा रहा है कि 2024 में जो नतीजे आएंगे उसको आप पूरी तरह से एक्सेप्ट कर लीजिए। पहले से ही आपके दिमाग में भरा जा रहा है कि बीजेपी आरएसएस की जो पार्टी है वो 400 सीटें जीतने वाली है। उसके बाद टीवी अखबार की दूसरी खबर है कि किस तरह से indiagathbandhan में दरार है और खासकर तेजस्वी यादव, mayawati, nitishkumar, ये सारी पार्टियां बर्बाद हो चुकी हैं और ये आपस में लड़ रही हैं। मैं फिर कह रहा हूं, टीवी अखबार का एक ही काट है social media, और बहुजन समाज को टीवी अखबार का बायकॉट करना चाहिए और वो बहुजनों के हक अधिकार के खिलाफ है। सोचिए, 69,000 शिक्षक भर्ती को लेकर बहुजन समाज के लोग यूपी में प्रदर्शन कर रहे हैं, वो खबर नहीं है। जंतर मंतर पर बेरोजगारी के खिलाफ प्रदर्शन हो रहा है, वो खबर नहीं है। राहुल गांधी जा रहे हैं, किसी, अ, अ, स्टंटबाजी कर रहे हैं, वो तो वैसे भी खबर नहीं है। लेकिन राहुल गांधी कम से कम भारत जोड़ो यात्रा की तरह न्यायिक यात्रा करें, ये कम से कम खबर, एक पत्रकार के तौर पे ये खबर तो दिखानी चाहिए। लेकिन सोचिए कि सरकार से जुड़ी सारी खबरें दबाई जा रही है, ईवीएम से जुड़ी खबरें दबाई जा रही है। सोचिए, भारत पर 155 लाख करोड़ का कर्ज हो गया है पिछले 10 साल में एक्स्ट्रा, वो खबरें नहीं दिखाई जा रही है। तो ये सबसे बड़ी खबर है जो आपको समझना पड़ेगा। तो टीवी अखबार जो है वो सत्ता के साथ है और वो आपके दिमाग में डाल रही है कि कौन जीतेगी कौन हारेगी। लेकिन सोचिए, उसी दौरान टीवी अखबार 10 लाख के करीब नौकरी, चा-, लगभग, अ, आंकड़ा पार होने वाला है, 4 लाख शिक्षकों को भी नियोजित कर दिया गया है। और लगातार, ए, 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 यू-, बिहार में जिस तरह से नीतीश और तेजस्वी यादव की सरकार जो है वो नौकरियां दे रही है, लगभग 10 लाख का कोटा पूरा हो सकता है। 5 साल में उन्होंने वादा किया था, लगभग 6 लाख के करीब वो नौकरियां दे चुके हैं। ये सबसे बड़ी खबर है, लेकिन इसको नहीं चलाया जाएगा, नहीं तो पूरी देश की दशा और दिशा बदल जाएगी।
तो टीवी अखबार क्या सरकार के प्रवक्ता बन गए हैं? वो कम से कम पत्रकार। अब आप सोचते होंगे ये सरकार के साथ क्यों है? सरकार के साथ इसलिए है कि जो लोग टीवी अखबार में नौकरी करते हैं उनकी विचारधारा आरएसएस और बीजेपी के साथ है। वहाँ सब के सब सवर्ण समाज के लोग हैं और सवर्ण समाज बीजेपी और आरएसएस के साथ है। जैसे मैं बहुजन समाज का आदमी हूँ और मैं इस देश के 90-95% बहुजनों के हक अधिकार, संवैधानिक अधिकार की बात करता हूँ। देखिए दो अंतर है, बहुजन समाज के अधिकारों की बात करना मतलब संवैधानिक अधिकार की बात करना है, और बाकी जितने भी लोग हैं वो जो सवर्ण समाज के लोग हैं वो किसी तरह से अपना जो जातीय वर्चस्व है, जो उनका धार्मिक वर्चस्व है, वो उसको बनाए रखना चाहते हैं और इसीलिए उसी हिसाब से आपको सारी खबरें दिखाई जाती है। मुसलमानों के खिलाफ इसलिए कैंपेन चलाया जाता है ताकि हिंदू के नाम पर दलित, पिछड़ा, बैकवर्ड, ओबीसी जिनकी 90% आबादी है वो एकजुट रहें, और दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसानों की खबरों को इसलिए दबाया जाता है कि आप कहीं 90% आबादी जो है वो सरकार से सवाल न पूछने लगे। तो टीवी अखबार रोज आपके दिमाग में जो ये ईवीएम का खेल डाल रहा है, ईवीएम की खबरें दिखा रहा है, ओपिनियन पोल दिखा रहा है, चुनाव से पहले ही किसी पार्टी को जिताना हो तो इसको बोलते हैं हवा बनाना। तो आप लोग अपने मुद्दों पर स्कूल, अस्पताल, रोजगार, बेरोजगारी, इन सब मुद्दों पर सवाल कीजिए और सोचिए कि टीवी अखबार जब तक आप नहीं देखना छोड़ेंगे तब तक आप एक नागरिक नहीं बन सकते हैं। वहीं टीवी अखबार जो आपको दिखा रहा है वो दरअसल प्रचार है पार्टी के प्रवक्ता के तौर पे, और जो खबर छुपाया जा रहा है वो खबर है। बिहार में सरकारी नौकरियां दी जा रही, ये खबर है। तो मीडिया ओपिनियन पोल बना रहा है। और मैं और राहुल गांधी एक बार फिर से लगभग 6200 किलोमीटर की यात्रा करेंगे, मणिपुर से लेकर मुंबई तक। 85 जिले हैं, 8 राज्यों को कवर करने जा रहे हैं शायद, ये भी खबर है। लेकिन राहुल गांधी भी अब उस स्टंट में शामिल हो गए हैं। तो सोचिए सपा, बसपा, आरजेडी, जेडीयू, जेएमएम के नेताओं को भी अब कोशिश करनी पड़ेगी और कम से कम social media तो मजबूत करना ही पड़ेगा ताकि उनकी बातें लोगों तक पहुंचे। बहुजन समाज के नेताओं के साथ ये प्रॉब्लम है कि वो 20 संसाधन एक कमी बड़ा मुद्दा है, लेकिन उनको राजनीति 24/7 करना पड़ेगा। अब पहले की तरह सिर्फ चुनाव के दिन आप राजनीति करेंगे तो बड़ी मुश्किल होगी। वहीं social media पर मैं फिर कह रहा हूं, इस देश में इंडिया गठबंधन तभी मजबूत होगा जब बीएसपी और ओवैसी वो दोनों उसमें शामिल होंगे। ये सबसे बड़ी समय की मांग है। अगर mayawati जी को प्रधानमंत्री का चेहरा प्रोजेक्ट किया जाता है तो पूरे हिंदी प्रदेशों में खेल बदल जाएगा, बीजेपी के पास कोई और काट नहीं है। ये सबसे बड़ा सवाल है और ये समझना पड़ेगा। Akhilesh yadav और mayawati जी को समझौता करना चाहिए। Akhilesh yadav अगली बार मुख्यमंत्री बन जाए, mayawati जी को प्रधानमंत्री कैंडिडेट घोषित किया जा सकता है, उससे 16 से 15% वोटों का एक मुफ्त इंडिया गठबंधन में इजाफा होगा।
बैकवर्ड को, नीतीश कुमार को राष्ट्रपति का कैंडिडेट घोषित किया जा सकता है। ये सब आपको करना पड़ेगा। और खासकर जो mayawati जी हैं, नीतीश कुमार हैं, तेजस्वी यादव गृह मंत्री हो सकते हैं, शिबू सोरेन, हेमंत सोरेन की पार्टी को लाना पड़ेगा। स्टालिन को बड़ी भूमिका, स्टालिन mayawati की बड़ी भूमिका तय हो सकती है। तो दलित पिछड़े आदिवासी नेताओं को आगे करना पड़ेगा और कांग्रेस फिलहाल इसके लिए तैयार नहीं है। तो मैं फिर कह रहा हूं कि यूपी में बीएसपी और बीएसपी का असर मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में भी एक तरफा पड़ेगा। तो इन तमाम एससी, एसटी, ओबीसी लीडरशिप वाली पार्टियों को एकजुट होना पड़ेगा और जब तक एकजुट नहीं होंगे तब तक 2024 की लड़ाई मुश्किल है। मैं फिर कह रहा हूं कि indiagathbandhan में सब कुछ निर्भर है कांग्रेस पर। कांग्रेस दरअसल में फिर चाह, मुझे लगता है कि इस देश के जो सवर्ण नेता हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी में हो, वो बीजेपी के साथ हैं। इसलिए असली बीजेपी की बी टीम सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियां हैं, कांग्रेस है। वही सोचिए उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में टीवी अखबार आपको नहीं दिखा रहा है, तो इस टीवी अखबार में तमाम विपक्षी पॉलिटिकल पार्टियों का ही पहले देखिए टीवी अखबार कैसे काम करता था। पहले कांग्रेस को दिखाता था, बीजेपी को दिखाता था, लेकिन बहुजन नेताओं को टीवी अखबार बहुजन दलों को कभी नहीं दिखाता था। उसके बाद सोचिए कि बहुजन समाज के मुद्दों को आज भी नहीं दिखाया जा रहा। सोचिए उनहत्तर हजार भर्ती का मामला है, कोई टीवी अखबार नहीं दिखा रहा है। Sapa, Baspa, RJD, JDU, JMM, DMK के नेताओं को कोई टीवी अखबार नहीं दिखाता है, उनको भ्रष्ट जरूर बताता है, उनको, उनके दलों को, लोगों को उनसे दूर करता है। बहुजन समाज से अपील है कि अपने ही समाज के लोगों को, अपने ही दलों को भ्रष्ट न माने। ये सिर्फ मीडिया प्रोपेगेंडा। और मैं फिर कह रहा हूँ, मनुस्मृति से ज़्यादा खतरनाक ये मनुवादी मीडिया है जो सोशल मीडिया पर वायरल खबर है। और इसलिए मैं कहता हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। और mayawati को गठबंधन में लाना बहुत ज़रूरी है, ये ज़रूरी होगा। सपा को भी समझना पड़ेगा। और वहीं अगर यूपी में, अ, बीएसपी और सपा का गठबंधन होता है तो सोने पर सुहागा, नहीं तो जो सबसे अगर बीएसपी अकेले चुनाव लड़ती है तो नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि ज़्यादातर जो बीजेपी विरोधी वोट है उनका परसेप्शन है कि जो बीजेपी को हराता हुआ दिखेगा हम उसी को वोट करेंगे। तो ये सबसे बड़ा सवाल है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और आज, अ, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का जो मामला है यूपी में वो कोई नहीं दिखा रहा है। और बिहार में जिस तरह से सरकारी नौकरियां दी जा रही है वो टीवी चैनल कोई नहीं दिखा रहा है। तो सोचिए एससी एसटी ओबीसी लीडरशिप के खिलाफ हमेशा टीवी अखबार रहा। अब ये बहुजन नेताओं को सोचना है कि कैसे वो अपना पैरेलल मीडिया खड़ा करते हैं, सोशल मीडिया खड़ा करते हैं, और जब तक वो नहीं करेंगे तब तक अपने ही लोगों तक नहीं पहुंचेंगे। इतनी ज़रूर एक अच्छी बात हुई है कि एससी एसटी ओबीसी लीडरशिप वाली जो पार्टियां हैं और उनके जो नेता हैं वो थोड़ा बहुत समझने लगे हैं और सोशल मीडिया पर बहुजन समाज के लोग आ गए हैं। और वो तमाम लोग जो अपना खर्च करके, अपनी जान जोखिम में डालकर, अपनी नौकरियां खतरे में डालकर लड़ाई लड़ रहे हैं, लक्ष्मण यादव हो, प्रोफेसर रतन लाल हो, दिलीप मंडल हो, ऐसे तमाम सोशल मीडिया के पत्रकार हो, उसमें आप मुझे भी मान सकते हैं।
ये कहना कि अपनी तारीफ न करे ये मनुवाद है। उनके पास टीवी अखबार है अपनी बात कहने के लिए, आप अपनी बात नहीं बताएंगे तो आपके लोग कैसे जानेंगे, आपके लिए तो कोई तारीफ करने वाला है नहीं। तो वो तमाम सोशल मीडिया के एक्टिविस्ट, सोशल मीडिया के पत्रकार, बहुजन समाज के पत्रकार जो अपनी ज़िंदगी खतरे में डाल रहे हैं, जिनकी नौकरियां छीनी जा रही है, बहुजन समाज को ऐसे लोगों को चिन्हित करके सोशल मीडिया के जरिए उनको पहचान करके उनको उनके साथ खड़ा होना पड़ेगा। वहीं एक खबर आ रही कि चंद्रशेखर रावण जो, जो भीम आर्मी के प्रमुख हैं और आज़ाद समाज पार्टी के अध्यक्ष हैं, वो नगीना लोकसभा से चुनाव लड़ सकते हैं। तो मैं फिर कह रहा हूं कि इंडिया गठबंधन में mayawati और ओवैसी बड़े फैक्टर हो सकते हैं और अगर कांग्रेस इस पर आनाकाना करती है या समाजवादी पार्टी आनाकाना कर, आनीकाना करती है तो इससे नुकसान तो उठाना ही पड़ेगा। आपस में बैठकर इन लोगों को सीएम पीएम इस सब पर तय करना पड़ेगा। लेकिन सवाल है कि क्या बहुजन दलों के जो नेता हैं उनकी अपनी महत्वाकांक्षा इतनी ज़्यादा होती है कि क्या वो समाज के लिए अपने सेक्रीफाइसेस नहीं कर पाएंगे। मैं फिर कह रहा हूं, जिस समाज में एक सामाजिक सहमति नहीं हो, नेताओं की छोड़ दीजिए, हो सकता है नेताओं की महत्वाकांक्षा ज़्यादा हो, वो न एकजुट हों, लेकिन जिस दिन S C, S T, O B C, किसान समाज के लोग, अल्पसंख्यक समाज के लोग सवर्ण समाज की तरह एक पार्टी को वोट करना सीख गए, उस दिन बीजेपी की मुश्किलें हो सकती है, कांग्रेस की मुश्किलें हो सकती है, सवर्ण लीडरशिप वाली पार्टियों की मुश्किलें हो सकती है और तब इस देश के 90% आबादी की जीत पक्की होगी। इसलिए राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि इस देश में Sapa, Baspa, RJD, JDU, JMM, MIM, Owaisi, ये तमाम जो दल हैं इनके पास कैडर वोट है। सोचिए, मुस्लिम 15% है, शेड्यूल कास्ट 15 से 20% है, ओबीसी 50% है, किसान इस देश में बहुसंख्यक आबादी है। ये सब मिलाकर जो है, जो एससी, एसटी, ओबीसी की लीडरशिप वाली पार्टियां हैं, अल्पसंख्यक समाज वाली पार्टियां हैं, वो ज़्यादा ताकतवर पार्टी है। बीजेपी और कांग्रेस पैसे वाली पार्टी है। ये बहुजन समाज को समझना पड़ेगा। वहीं सोशल मीडिया पर ईवीएम को लेकर भी लगातार डिस्कोर्स बढ़ता जा रहा है। तो ये तमाम बड़ी खबरें थी जो आज सोशल मीडिया पर वायरल है। आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और टीवी अखबार पर बिल्कुल भरोसा मत कीजिए, वो चुनाव को प्रभावित करना चाहते हैं और ओपिनियन पोल दरअसल बीजेपी आरएसएस की एक पॉलिसी के तहत है। आपको मेंटली तैयार किया जा रहा है कि 2024 से पहले आपको किसको वोट देना है। तो क्या आप टीवी अखबार के ओपिनियन पर भरोसा करते हैं? अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।